छत्तीसगढ़ में चुनाव का असर जो है देखने को मिल रहा है और इस साल आपको बताना चाहता हूँ कि इसी साल 2023 में सबसे बड़ी चुनाव जो है विधानसभा का होने वाला है नवंबर दिसंबर महीने में। तो ऐसे में आप सभी स्टूडेंट के लिए, सभी युवाओं के लिए जो है छत्तीसगढ़ सरकार ने एक बहुत ही अच्छी जो है नई सौगात जो है, नई सौगात जो है पेशकश की है और बाईस हज़ार पदों पर जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है भर्ती निकाले जाएंगे। बाईस हज़ार पदों पर जो है नई भर्ती, नए vacancy जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए होने वाला है। तो आप सभी स्टूडेंट के लिए इस वक्त की काफ़ी अच्छी जो है सुनहरा अवसर जो है, सुनहरा मौका है, अपॉर्चुनिटीज़ है। तो जो भी स्टूडेंट कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, नए नए vacancy एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट्स होने वाला है, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। तो जो भी स्टूडेंट कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, अच्छे से तैयारी कीजिए, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, हार्डवर्क कीजिए, आपका सिलेक्शन इसमें जो है डेफिनेटली हो पाएगा, आपको कामयाबी सफलता जो है अवश्य रूप से मिल पाएगा। और एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में भर्तियाँ, एक के बाद एक आप लोगों के लिए नई नई vacancy, एक के बाद एक आप लोगों के लिए नई नई अपडेट जो है निकल कर आने वाला है। तो छत्तीसगढ़ में चुनाव का असर जो है देखने को मिल रहा है और बेरोजगार युवाओं के लिए जो है काफ़ी अच्छी अपडेट्स है। बाईस हज़ार पदों पर होगी छत्तीसगढ़ में जो है सबसे बड़ी भर्ती। तो जिस भी स्टूडेंट को कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी करना है, अभी से रेडी हो जाइए और आपका सिलेक्शन इसमें हो पाएगा। क्योंकि आपको बताना चाहता हूँ कि यह ये साल जो होने वाला है ये आपका चुनावी साल होने वाला है, क्योंकि इसी साल आपके जो है छत्तीसगढ़ में इलेक्शंस होने वाला है, चुनाव होने वाला है। तो सरकार यही चाहती है कि जितना हो सके नए नए vacancies निकाले जाए, जितना हो सके नए नए भर्ती जो है रिक्वायरमेंट्स निकाले जाए। इसी वजह से बाईस हज़ार पदों पर जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए भर्ती जो है निकाले जा रहे हैं, ताकि आप ऐसे हर एक स्टूडेंट, हर एक युवाओं को जो है जॉब मिल सके, ताकि आप अपने पैरों पर खड़ा खड़ा हो सके और आप अपने सपनों को जो है पूरे कर पाएंगे। तो बाईस हज़ार पोस्ट में कौन कौन से पोस्ट होने वाला है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो बाईस हज़ार पोस्ट में सबसे बड़ी भर्ती जो है बारह हज़ार चार सौ पोस्ट जो है अकेले जो है शिक्षक के होने वाला है। जी हाँ, शिक्षक के जो है बारह हज़ार चार सौ पदों पर जो है सबसे बड़ी भर्ती जो है होने वाली है। इसके साथ ही जो है सबसे बड़ी अगर हम भर्ती की बात करें तो तीन हज़ार पोस्ट जो है सहकारिता विभाग में भी आपका अकेले निकल कर आने वाला है। तीन तीन हज़ार पोस्ट सहकारिता विभाग में होगा, जिसमें समिति प्रबंधक के होंगे, सुपरवाइज़र के होंगे और हॉस्टल वार्डन के भी आप लोगों के लिए भर्ती होंगे। तो तीन हज़ार पोस्ट में सत्रह सौ पोस्ट के लिए समिति प्रबंधक, दो हज़ार अंठावन पोस्ट जो है हर पाँच समितियों में जो है एक सुपरवाइज़र के। और इसमें सैलरी की अगर बात किया जाए तो पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर आपको जो है चालीस हज़ार रुपये तक जो है सैलरी मिलेगा और धीरे धीरे आपका जो है सैलरी इंक्रीज़ होगा, धीरे धीरे सैलरी आपका जो है बढ़ता जाएगा। सैलरी जो है बिल्कुल कम होने वाला नहीं है। जितना ज़्यादा आप कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी करेंगे आपको उतना ही फ़ायदा मिलेगा, आपके लिए उतना ही बेहतर होने वाला है, उतना ही एक अच्छा एडवांटेज आपको मिलने वाला है। तो मैं आपको टीचर भर्ती परीक्षा के सबसे पहले सिलेबस के बारे में बता देता हूँ, जो बारह हज़ार चार सौ पदों पर जो है नई भर्ती, नई vacancy जो है होने वाला है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न के, तो आपके एग्ज़ाम में कुल टोटल 150 प्रश्न जो है एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न आपके एक अंक के होंगे। तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से एग्जाम्स में तीस अंकों के तीस प्रश्न आएंगे। इसके साथ सामान्य हिंदी से पच्चीस अंकों के, सामान्य अंग्रेजी से भी पच्चीस अंकों के, गणित और विज्ञान से तीस अंकों के, सामाजिक अध्ययन से बीस अंकों के, कंप्यूटर से दस अंकों के और सामान्य ज्ञान से भी दस अंकों के। तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की बात करें तो इससे आपके एग्जाम्स में विकास की अवधारणा एवं उसके सीखने से संबंध, बच्चों के विकास के सिद्धांत, परिप्रेक्ष्य एवं अभ्यास, सीखने में कठिनाई, विकलांगता आदि से संबंधित बच्चों के शिक्षण से जो है क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। इसके साथ हम बात करें हिंदी के, तो हिंदी की तैयारी यदि आप करना चाहते हैं, हिंदी व्याकरण की तैयारी, तो हिंदी व्याकरण में आपके एग्जाम्स में स्वर, व्यंजन, अक्षर वर्तनी, संज्ञा, समास, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश, ये सभी आपके एग्जाम्स में हिंदी के क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। हिंदी क्योंकि आपके कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो हिंदी की तैयारी, हिंदी के व्याकरण की तैयारी आप करना चाहते हैं तो इसके अलावा जो है दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक जो है ले सकते हैं। <clears throat> तो यदि आप दिल्ली आईएएस एकेडमी के बुक से हिंदी की तैयारी करेंगे, हिंदी की प्रिपरेशन करेंगे, आपको हिंदी के बारे में कंप्लीट नॉलेज मिल पाएगा और आप हिंदी में बहुत अच्छे से नंबर जो है ला सकते हैं। इसके साथ हम बात करें इंग्लिश के, तो आपके एग्ज़ाम्स में, कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स में इंग्लिश भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपके कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स में इंग्लिश ग्रामर से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ग्रामर्स में आपके एग्ज़ाम्स में noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, preposition, article, degree, question tag, one word substitution, subordinate, coordinate, finite verb, non finite verb, precis writing, ये सभी आपके एग्जाम्स में जो इंग्लिश के ग्रामर से पूछे जाएंगे। तो इंग्लिश के ग्रामर्स की तैयारी यदि आप करना चाहते हैं तो इसके अलावा जो है एसेंशियल इंग्लिश रश्मि से दिशा पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं। तो यदि आप एसेंशियल इंग्लिश से रश्मि से दिशा पब्लिकेशन के बुक से तैयारी करेंगे तो आप जो है टीचर शिक्षक भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स की तैयारी आप जो है आराम से कर सकते हैं और डेफिनेटली आपका इसमें सिलेक्शन जो है देखने को मिल पाएगा। तो एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में भर्तियाँ, एक के बाद एक आप लोगों के लिए नई नई वैकेंसीज जो है, नई नई अपडेट जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है होने वाला है। तो जितना हो सके कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी आपको अच्छे से करना है, जितना हो सके आपको अच्छे से मेहनत करना है, प्रिपरेशन करना है। अगर आपने अच्छे से मेहनत किया, अच्छे से तैयारी किया तो आपका सिलेक्शन इसमें डेफिनेटली हो पाएगा और आपको जो है सक्सेस भी मिल पाएगा, सक्सेस भी आपको कामयाबी जो है मिल पाएगा। तो एक के बाद एक आप लोगों को भर्तियाँ, आप लोगों के लिए नई नई अपडेट जो है निकल कर आ रहे हैं। तो जितना हो सके तैयारी करना, जितना हो सके मेहनत करना, मेहनत के अकॉर्डिंग आपको जो है एक अच्छा, एक बेहतर जो है रिजल्ट जो है देखने को मिल पाएगा और आपको इसमें सक्सेस जो है अवश्य रूप से देखने को मिलेगा। तो टीचर भर्ती जो होता है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। साथ में आपको बताना चाहता हूँ मैथ्स है, तो मैथ्स में आपके एग्जाम्स में घातांक, गणित की अगर हम बात करें तो जिसमें घातांक, बीजी व्यंजक, गुणनखंड, समीकरण, श्रेणियाँ, ब्याज, अनुपात एवं समानुपात, प्रतिशत, जन्म मृत्यु दर, जनसंख्या वृद्धि दर, समय तथा दूरी रेखा तथा कोण, समतलीय आकृति, सांख्यिकी, इन सभी से क्वेश्चन जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो मैथ्स की तैयारी शुरुआत से ही शुरू करना चाहते हैं तो डॉक्टर आर एस अग्रवाल का बुक ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे आपके एग्ज़ाम्स की तैयारी और अच्छे से और अच्छे लेवल पर जो है हो पाएगा। तो डॉक्टर आर एस अग्रवाल के बुक से अच्छे से तैयारी, बेस्ट तैयारी कर पाएंगे। साथ में हम बात करें रीजनिंग के, तो रीजनिंग के अलावा जो है अरिहंत का मास्टर रीजनिंग ले सकते हैं, जिसमें आपका वर्बल, नॉन वर्बल, एनालिटिकल ये सभी जानकारी पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। साथ में हम बात करें साइंस की, तो साइंस भी एग्ज़ाम्स के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आपका बाकी सब्जेक्ट होता है। जनरल साइंस से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जनरल साइंस के लिए आप जो है दृष्टि आई एस का क्विक बुक ले सकते हैं। तो यदि आप दृष्टि आई एस के क्विक बुक से तैयारी करेंगे कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की, आपकी तैयारी जो है अच्छे से हो पाएगा। तो I hope जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को बताया, सभी जानकारी आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए एंड वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। तो इसी तरह से मेरे चैनल्स पर नए नए वीडियो जो है मिलते रहेंगे। बस आपको अपना ख्याल रखना है, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी करना है और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि बाकी स्टूडेंट तक जो इसी तरह से नए नए वीडियो के बारे में जो है लेटेस्ट अपडेट जो है जानकारी जो है पहुंच सके। Then video नए नए वैकेंसी जो है इसी तरह से आप लोगों को मिलते रहेंगे।